आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
कार से कुचलकर कुत्ते की मौत, चालक के खिलाफ मुकदमा दर्ज, सीसीटीवी में कैद हुई घटना। भारतीय युवक की नई पहल, प्राचीन सभ्यता के उत्पादों की विदेशों में मांग। जमीनी विवाद पर चली गोलियाँ, कई लोग गंभीर रूप से घायल। विजय दिवस पर कार्यक्रम का आयोजन, कविता के जरिए शौर्य गाथा बताई। पुलिस को मिली बड़ी कामयाबी, अंतर्राष्ट्रीय गैंग के तीन शातिर चोरों को किया गिरफ्तार। नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime TV, मैं हूँ मनीष भदौरिया। शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश की खबरों से। खबर लखनऊ से है, जहाँ बैंक ऑफ बड़ौदा ग्राहक सेवा केंद्र के दिन दहाड़े चोरों ने लूट की वारदात को अंजाम दिया है और इकसठ हजार रुपए लेकर फरार हो गए। घटना की सूचना पर पहुँचे पुलिस अधिकारियों ने लूट की वारदात को अंजाम देने वाले आरोपियों की गिरफ्तारी के निर्देश जारी किए हैं। तो वहीं पूर्व में हुई चोरियों का खुलासा करने में ठाकुरगंज पुलिस ने अभी तक कोई संतोषजनक कार्रवाई नहीं की। कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा के 100 दिन पूरे होने पर राहुल गांधी ने एक ट्वीट कर कहा है कि यह यात्रा एक तपस्या है और हमारी तपस्या कोई भंग नहीं कर सकता। Prime TV संवाददाता ने यूपी कांग्रेस के प्रांतीय अध्यक्ष नकुल दुबे से खास बातचीत में कहा कि भारत जोड़ो यात्रा देश में पहली फैली नफरत के खिलाफ है। कांग्रेस के ईस्ट इंडिया कंपनी को देश से बाहर निकालने को जो कुर्बानियां दी गई थी उसे भुलाकर यूपी के मंत्री उसे ईस्ट इंडिया कंपनी को निवेश के नाम पर उत्तर प्रदेश को लूटने के लिए आमंत्रित कर रहे हैं।
आज से करीब 100 दिन पहले राहुल गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस ने एक यात्रा शुरू की थी कश्मीर से कन्याकुमारी तक, जिसे भारत जोड़ो यात्रा का नाम दिया गया था। आज उस भारत जोड़ो यात्रा के 100 दिन पूरे हो चुके हैं और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ यूपी कांग्रेस के प्रांतीय अध्यक्ष नकुल दुबे हमारे साथ हैं। 100 दिन पूरे हो गए इस यात्रा के।
जी जी, हम सब लोग बहुत ही उत्साहित हैं और बहुत ही प्रसन्न हैं कि कन्याकुमारी से कश्मीर तक की यात्रा के आज सौ दिन पूर्ण हो रहे हैं।
और बहुत जल्दी ये यात्रा उत्तर प्रदेश में भी आ रही है, तो हम सब लोग उसके लिए बहुत ही व्यग्र हैं कि जल्दी से जल्दी हम लोग भी राहुल गांधी जी के साथ थोड़ा दूर चलने का मौका मिले। हाँ, इस क्रम में उत्तर प्रदेश में भी हर जनपद में आज भारत जोड़ो यात्रा चल रही है। अभी कल भी हम लोगों ने बहराइच में और गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती, लखनऊ में भी यात्रा हो चुकी, बाराबंकी में यात्रा हो चुकी। तो इसका जो परिणाम देखने को मिल रहा है कि आज पूरे के पूरे हिंदुस्तान के जन जन के मस्तिष्क में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है और भले ही शरीर से लोग नहीं चल रहे हैं, लेकिन मन में सबके राहुल गांधी जी और भारत जोड़ो यात्रा प्रवेश कर चुकी है।
सौ दिन यात्रा के पूरे हो चुके हैं। इन सौ दिनों को आप किस तरीके से देखते हैं कि सौ दिन की यात्रा से क्या सफलता कांग्रेस पार्टी को मिली है?
देखिए, इससे सफलता जो है, सफलता असफलता तो वो चलती रहती है, लेकिन लोगों के मन में एक विश्वास की भावना, एक आत्मसम्मान की भावना, एक स्वाभिमान की भावना जो भारतीय जनता पार्टी के उसमें समाप्त होती जा रही थी, तो लोगों में आस जगी है कि अब शायद 2024 में ही सही देश बिकने से रुक जाएगा, देश बर्बाद होने से रुक जाएगा, देश गुलामी की राह पर नहीं जाएगा, राहुल गांधी जी सबको इकट्ठा करने में कामयाब होंगे। तो हर इंसान के मन में यही है कि इस भारत जोड़ो यात्रा के माध्यम से इस देश का जिस तरह से भी नवीनीकरण हो सकता है, उसके लिए हम सब तैयार हैं।
बीजेपी लगातार इस यात्रा और राहुल गांधी को निशाने पे लगाए हुए है। वे कह रहे हैं कि भारत को जोड़ने की नहीं बल्कि भारत को उनको जानने की जरूरत है।
हम्म, तो जो लोग जानने वाले हैं उनको याद रखना चाहिए कि सन 1942 में जब महात्मा गांधी जी ने ही ने भी इसी तरह की यात्रा शुरू की थी, तब वो लोग अंग्रेज़ों के साथ खड़े थे। आज दो हज़ार इक्कीसवीं सदी में सन 2022 में उत्तर प्रदेश के ही मंत्री विदेशों में गए हुए हैं ईस्ट इंडिया कंपनियों को लाने के लिए। वो ईस्ट इंडिया कंपनियों को फिर से कैसे गुलाम बन सकते हैं, इसके प्रयास में लगे हुए हैं। तो भारतीय जनता पार्टी गुलामी की आदत पड़ी हुई है, तो अपना वो गुलामी करते रहे, लेकिन हम लोग तो आज़ादी के दीवाने थे, आज़ादी के दीवाने हैं और आजीवन आज़ादी के दीवाने रहेंगे। हम लोग देश बेचने वाले नहीं हैं, हम लोग देश बनाने वाले लोग हैं।
एक तरफ आप कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री जो ईस्ट इंडिया कंपनी को यहाँ निवेश के लिए आमंत्रित करते गए हैं, वहाँ गृह मंत्री और रक्षा मंत्री जो है सदन में ये कहते हैं कि चीन के साथ एमओयू साइन किया गया था सरकार में न रहने के बावजूद।
जी जी जी। जी जी, तो चीन के साथ एमओयू किसने साइन किया है और उसके लिए आपके पीएम केयर फंड के लिए पैसा किसने लिया है और कौन उनके साथ बैठ के झूला झूलता है, कौन उनके साथ बैठ के झूला झुलाया। शायद पूरे के पूरे राजनीति के इतिहास में जो आज चीन कर रहा है और हमारे प्रधानमंत्री जी छप्पन इंच का सीना रखते हैं, जिनकी लाल लाल आंखें हैं, पता नहीं कहाँ वो चल गई हैं लाखें, वो शायद वो अपने वस्त्रों पर ही उनका ध्यान रहता है और चीन हमारे देश की सीमा में घुसता जा रहा है। बहुत ही दुर्भाग्य है कि चीन को जवाब देने के बजाय वो कांग्रेस पार्टी और जवाहरलाल नेहरू जी को लेकर चिंतित हैं। उनको आज देश की सीमाओं की चिंता करना चाहिए, तभी वो देश का हित हो सकता है।
आने वाले निकाय चुनाव में क्या तैयारी रहेगी कांग्रेस की, क्योंकि आपने हिमाचल को जीत लिया है, इसके बाद उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव जो है आ, सर पे है, क्या कुछ तैयारियां रहेंगी इस निकाय चुनाव के लिए?
जी जी। देखिए, निकाय चुनाव में भी आप अगर शहरों में आप थोड़ा सा भ्रमण करें तो आपको दिखाई पड़ेगा कि आपको कांग्रेस पार्टी हर गली हर मोहल्ले में दिखाई पड़ेगी।
वो इसका वो इसलिए कारण ये है भारत जोड़ो यात्रा का जो एक माहौल बना है चारों तरफ, तो हर किसी को लगता है कि यार अब हम लोगों की जिम्मेदारी वार्डों के प्रति भी है, मोहल्लों के प्रति भी है, विधानसभा के प्रति भी है, अपने जनपदों के प्रति भी है। तो हर हर इंसान इस वक्त भारत जोड़ो यात्रा से प्रभावित होकर के इस देश को गुलामी की राह पर न जाने देने के लिए, इस देश को न बिकने देने के लिए हर कोई कांग्रेस के साथ खड़ा हुआ है। और आप देखिएगा निकाय चुनाव जो कि अब माननीय उच्च न्यायालय के संबंध में संदर्भित प्रकरण पहुँच चुका है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का कथन कथनी और करनी में बहुत फ़र्क है। उन्होंने सब झूठ का बना रखा था माहौल, सब अपने हिसाब से पक्षपातपूर्ण तरीके से आरक्षण वगैरह कर रखा था, तो अब माननीय उच्च न्यायालय ने संज्ञान में ले लिया है, स्टे कर दिया है। <clears throat> अगली तारीख बीस तारीख लगी है। तो हम लोग को ऐसा लग रहा है कि अब दूध का दूध पानी का पानी होगा और नगर पंच नगर निकाय चुनाव वो हिमाचल प्रदेश की तरह ही यहाँ भी हारने जा रहे हैं।
गुजरात में क्या वजह रही कि आपका प्रदर्शन जो है काफ़ी जो है निराशाजनक लगा?
देखिए, गुजरात का प्रदर्शन एक पक्षी क्यों रहा, पहले इस पर जाए हम लोग तो पूरा का पूरा देशी अमला, जब आप इस देश का जो सो कॉल्ड लोकप्रिय प्रधानमंत्री है, जो सो कॉल्ड विश्व का सबसे ताकतवर व्यक्ति है, वो घर घर घूम रहा है वोट मांगने के लिए। अगर उन्होंने काम किया होता, वो तो कहिए कि वो तिरंगा घर घर तिरंगा के नाम पर उन्होंने सूरत का कुछ फैक्ट्रियों को चलवा लिया, सात फैक्ट्रियों को उन्होंने बड़े भारी भारी ठेके दे करके, तो ये सब जो लालच दे करके और जो घूस दे करके जो राजनीति होती है बहुत दिन नहीं चलती है। आपने बीसों हज़ार करोड़ रुपए बताते हैं लोग कि बीसों हज़ार करोड़ का बजट था आपका चुनाव लड़ने का वहाँ पर, तो गुजरात वगैरह में चुनाव लड़ करके वहाँ पर अब आज संपूर्ण देश को स्वयं कहते हैं कि गुजरात का ही सब कुछ है हिंदुस्तान में, उत्तर प्रदेश में कुछ नहीं है, मध्य प्रदेश में कुछ नहीं है, बिहार में कुछ नहीं है, जो कुछ है सब गुजरात में ही है। तो बनाओ गुजरात भाई, लेकिन गुजरात तो बन जाएगा लेकिन हिंदुस्तान बनने वाला नहीं है। हिंदुस्तान अब कांग्रेस साथ जा चुका है।
तो ये थे हमारे साथ यूपी कांग्रेस के प्रांतीय अध्यक्ष नकुल दुबे। आज भारत जोड़ो यात्रा के 100 दिन पूरे हो चुके हैं, जिसपे हमने उन्हें उनसे बात की और उन्होंने सीधी तौर पे कहा कि ये जो भारत जोड़ो यात्रा है आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए है और आगामी लोकसभा चुनाव में दिल्ली में गैर भाजपाई सरकार बनेगी, कांग्रेस के नेतृत्व की सरकार बनेगी, राहुल गांधी की सरकार बनेगी और जो देश जो है वो गुलामी की तरफ जो है भाजपा के शासन में दिख रहा है। मैं Vivek Shahi, prime TV, cameraman Vijay के साथ लखनऊ। आज से
Rahul Gandhi के नेतृत्व में कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा के 100 दिन पूरे हो चुके हैं। प्राइम टीवी के संवाददाता ने Rajyamantri लालजी प्रसाद निर्मल से खास बातचीत की और कहा कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा पूरी तरह से फ्लॉप रही। उन्होंने निकाय चुनाव बीजेपी के अपने पुराने प्रदर्शन को दोहराएगी, साथ ही लोकसभा चुनाव में सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी को भारतीय जनता पार्टी करारी शिकस्त देगी।
इस समय हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं उत्तर प्रदेश अनुसूचित जाति वित्त निगम के अध्यक्ष और राज्य मंत्री डॉक्टर लालजी प्रसाद निर्मल। इनसे हम आज बातचीत करेंगे। सर, कांग्रेस के जो भारत जोड़ो यात्रा है कांग्रेस की, राहुल गांधी के नेतृत्व में उन्होंने निकाली है, उसके सौ दिन आज पूरे हो गए हैं। उन्होंने एक ट्वीट भी किया है कि देश में जो बेरोजगारी है, महँगाई है, जो नफरत की राजनीति है, उसको दूर करने के लिए हम प्रयास कर रहे हैं।
देखिए, जो आपने सवाल उठाया है राहुल बाबा की भारत जोड़ो यात्रा का, मैं मानता हूँ कि यह एक निरर्थक यात्रा है। राहुल गांधी का यह एक निष्फल प्रयास है। कांग्रेस मरणासन्न हो चुकी है और इनकी यात्रा का कोई दूरगामी प्रभाव खासकर से लोकसभा के चुनाव में पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि कांग्रेस ने इस देश के बुनियादी सवालों को कभी भी ध्यान नहीं दिया और जिसके कारण इस देश का जो गरीब है, जो मध्यम वर्ग है, जो पढ़ा लिखा तबका है, वो धीरे धीरे कांग्रेस से विमुख होता गया। उदाहरण के तौर पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज़ादी के सत्तर साल के बाद भी आज आप देख रहे हैं लोगों के कच्चे मकान पक्के मकानों में तब्दील किए जा रहे हैं आवास योजना के तहत। आप देख रहे हैं सौभाग्य और उज्ज्वला योजना के तहत लोगों के घरों में बिजली पहुँच रही है, लोगों के घरों में स्वच्छ भारत मिशन के तरह शौचालय बन रहे हैं, रसोई गैस कनेक्शन उन्हें मिल रहा है। और यह सारी कवायद आज़ादी के 10, 20, एक दो दशक के भीतर इसे पूर्ण किया जाना चाहिए था। जो भी केंद्र में सरकारें थी कांग्रेस की, उन्होंने इसको पूरी तरह से इग्नोर किया। रोजगार के सवाल को उन्होंने नकारा। बेरोजगारी यह कांग्रेस की देन है। और जो ये सांप्रदायिकता इस देश में जो सांप्रदायिकता फैली, जो कश्मीर में जो आतंकवाद फैला, पूरे देश में जो आतंकवादी गतिविधियां हुई, यह सब कांग्रेस की अपनीतियों का परिणाम रहा। आज आप देख रहे हैं गरीबों को उनका आवास मिल रहा है, उनकी समस्याओं का समाधान हो रहा है। वो खासकर से उत्तर प्रदेश देखिए, आतंक मुक्त, गुंडा मुक्त हो रहा है, आतंकवाद पर देश में विराम लग चुका है। इस प्रकार से अब कांग्रेस के लिए अब कोई जगह है, कोई स्पेस बची नहीं है और इनकी यात्रा निष्फल होगी।
सर, जो कांग्रेस के प्रांतीय अध्यक्ष हैं नकुल दुबे, उन्होंने कहा है कि जिस ईस्ट इंडिया कंपनी से कांग्रेस लड़ी है उनको देश से खदेड़ निकालने में कांग्रेस की भूमिका है, तो उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री उसी ईस्ट इंडिया कंपनी के लोगों को बुला के यहाँ निवेश कराने की योजना बना रहा है।
देखिए, यह सवाल भी बड़ा मौजू है। कांग्रेस आज जो चीन से जो विवाद दिखाई पड़ रहा है, आप देखिए कि कांग्रेस की कौन सी वैदेशिक नीति रही है। उन्नीस सौ बासठ में जिस चीन ने हमारी लाखों एकड़ ज़मीन कब्जा किया, उस ची, चीन के सवाल को, इस विवाद को नज़रअंदाज करते हुए, चीन के रवैये को नज़रअंदाज करते हुए राजीव गांधी ट्रस्ट ने चीन से एक बड़ी रकम ली। इसको लोग किस नज़रिए से देखेंगे? तो ये जो इनका आचरण है कांग्रेस का, वो दो मुहा आचरण है। इनके पास न तो कोई वैदेशिक नीति है और देश के सवालों पर भी इनके पास कोई आधारभूत ढांचा नहीं है। कुल मिलाकर के परिवार की राजनीति करते हैं, वंशवाद की राजनीति करते हैं और यही कारण रहा कि आज़ादी के इतने लंबे अंतराल के बाद भी कांग्रेस गांधी परिवार के अतिरिक्त कोई लीडरशिप पैदा नहीं कर पाई।
सर, निकाय चुनाव जो है सर पर है, लेकिन उसके पहले जो ओबीसी आरक्षण का मामला हाई कोर्ट तक पहुँच चुका है। समाजवादी पार्टी ये आरोप लगा रही है कि सरकार जानबूझकर इसमें देरी कर रही है और ये जो ओबीसी आरक्षण का मसला है वो सरकार के द्वारा ही इस तरह से फैलाया गया है ताकि दिक्कतें पैदा हों।
ये जो समाजवादी पार्टी है, मैं तो सभी प्लेटफार्म पे कहता हूँ कि यह ना समझों का, बुद्धि विहीन लोगों का एक संगठन है, जिसमें किसी भी प्रकार कोई कोई नीति परक मुद्दे समझने वाला और उठाने वाला कोई नेतृत्व तो नहीं है। यह भी राहुल गांधी की जो वंशानुक्रम की जो पार्टी है, उसी वंशावली को ये लोग आगे बढ़ा रहे हैं परिवारवाद को। और ये जो इशू है, पिछड़े वर्ग का जो आरक्षण का जो सवाल उठा है, इसके पीछे भी समाजवादी पार्टी का पूरी रणनीति है। वे हार के डर से, क्योंकि आपने देखा पिछले मेयर के चुनाव में समाजवादी पार्टी बुरी तरह शिकस्त पाई, तो हार के डर से ये इस चुनाव को टलवाना चाहते हैं और इसलिए साजिश करके ये सब सारे सवालों को उठा रहे हैं। और समाजवादी पार्टी भी देखिए, अस्त होता हुआ सूरज है और इसकी भी राजनीति पे अब पूर्ण विराम लगने वाला है। जिस प्रकार से बसपा का अवसान हुआ उत्तर प्रदेश की राजनीति में, वैसे भी समाजवादी पार्टी का अवसान होगा।
सर, पिछले नगर निगम चुनाव में कुल 16 सीटें थी, 14 बीजेपी ने जीती हैं, इस बार एक सीट बढ़कर 17 हो गई है। तो कैसा, क्या बीजेपी अपने पुराने प्रदर्शन को दोहराएगी और आने वाले निकाय चुनाव के लिए क्या कुछ रणनीति है भारतीय जनता पार्टी की?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की रणनीति बिल्कुल साफ है, हमारी पूरी तैयारी है और जितनी सीटें हमने हासिल की थी उससे एक ज़्यादा ही हम हासिल करेंगे। और भारतीय जनता पार्टी मुद्दों की राजनीति करती है और आप देखते हैं कि भारतीय जनता पार्टी हर समय उसके कार्यकर्ता जागरूक रहते हैं, एक्टिव रहते हैं और हर समय चुनावी मोड में रहते हैं। तो समाजवादी पार्टी कहीं नहीं टिक पाएगी, न तो नगर निगम के चुनाव में और न ही आने वाले लोकसभा के चुनाव में समाजवादी पार्टी और कांग्रेस बसपा की हालत में आ जाएँगे और इनका जो है मंसूबा ध्वस्त हो जाएगा।
तो, तो ये थे हमारे साथ राज्य मंत्री डॉक्टर निर्मल, डॉक्टर लालजी प्रसाद निर्मल, जिन्होंने हमसे बातचीत में बताया कि आने वाले लोकसभा चुनाव में जो भारतीय जनता पार्टी की विपक्षी पार्टियाँ हैं, समाजवादी पार्टी और कांग्रेस पार्टी, इनका बुरा हश्र होने वाला है और अभी जो निकाय चुनाव होने वाला है, भारतीय जनता पार्टी अपने पिछले प्रदर्शन से भी अच्छा प्रदर्शन करेगी, ज़्यादा से ज़्यादा सीटें लाएंगी। कैमरामैन विजय के साथ मैं विवेक शाही, prime TV, lucknow.
Aligarh में कारसी क्षेत्र के स्वर्ण जयंती नगर स्थित कांवेरी चौराहे के पास कार से कुचलकर कुत्ते की मौत की घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। ऐसे में इस मामले में पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है। घटना मंगलवार दोपहर करीब ढाई बजे की है। कावेरी अपार्टमेंट के बाहर बैठे कुत्ते को एक कार कुचलते हुए निकल गई, जिससे कुत्ते की मौत हो गई। हादसे के बाद लोगों ने कार चालक पर लापरवाही का आरोप लगाकर हंगामा भी किया।
में क्या था, तीन सवा तीन बजे का टाइम था, थर्टीन को, तेरह तारीख को, अभी दो तीन दिन पहले। तो मैं अपने घर पे थी और सडनली दो बच्चे भागते हुए आए कि आंटी एक एक्सीडेंट हो गया, क्योंकि ऑलमोस्ट सभी लोग जानते हैं मेरे घर के सराउंडिंग में कि ट्रीटमेंट हम लोग करते हैं और सेवा करते हैं। तो वो भाग कर आते हैं बच्चे कि आंटी गाड़ी से एक कुत्ता हिट हो गया और आप जल्दी चलिए। मैंने स्कूटी उठाई, इंजेक्शन लिया और कि मैं उसको इंजेक्शन दूँ पेन किलर, और जब तक मैं पहुँची हूँ वहाँ पर, मतलब वॉकिंग डिस्टेंस है, मुझे दो मिनट भी नहीं लगे होंगे अपनी स्कूटी से पहुँचने में, तो देखा वो मर चुकी थी।
और एफआईआर हमने कराई है कि जो कल्प्रिट है उसको पनिशमेंट मिले, क्योंकि यदि हम लोग देखेगा अभी तो जानवर की बात है, कल को वहाँ बच्चा बैठा होता तो तो क्या होता।
है ना? तो मानवता तो हर किसी में होनी चाहिए, चाहे वो जानवर हो, और जितनी इंसान में जान है, जान उसमें भी उतनी ही है। तो एनिमल्स के लिए क्रूरता भी अब बढ़ती जा रही है, तो उसी क्रूरता के खिलाफ हमने आवाज़ उठाई है।
ये थाना क्वारसी क्षेत्र की घटना है। तेरह तारीख को रात में एक कार द्वारा एक कुत्ते को कुचल दिया गया, जिसका सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया। कुत्ते का पोस्टमार्टम कराया गया है। आशा सिसोदिया जो जीप फाउंडेशन की सचिव है, उनके द्वारा इस संबंध में मुकदमा कायम कराया गया। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर अभियुक्त का पता लगा के प्रयास किए जा रहे हैं।
खबर अलीगढ़ से, जहाँ भारत ही एक ऐसा देश है जिसमें कई तरह की परंपराएँ प्रचलित हैं। प्राचीन काल में भारत में हाथों से विभिन्न विभिन्न तरह की कलाकृतियाँ एवं बर्तन आदि बनाए जाते थे। इस तरह वर्तमान में कांच, प्लास्टिक और डिस्पोजल बर्तन का इस्तेमाल अधिक किया जा रहा है। इसी वजह से ठठेरा कला कहीं विलुप्त हो चुकी है। वहीं इन कलाकृतियों को जीवन करने के लिए काम किया जा रहा है। बता दें कि अलीगढ़ में भारत की संस्कृति एवं भारत के ठठेरा कला को जीवंत करने के लिए अलीगढ़ के युवा आतिफ ने विदेश से नौकरी छोड़कर भारत की ठठेरा कला को दूर दूर तक पहुँचाने के लिए भारत में प्राचीन कला काल में इस्तेमाल होने वाले बर्तन एवं अन्य वस्तुओं को पीतल, तांबे, कांस में डालकर देश में एक विदेश में पहुँचाने का कार्य कर रहे हैं और इसकी काफी डिमांड भी है।
आज मॉडर्नाइजेशन का ज़माना हो गया है, आदमी सस्ते की तरफ भागता है तो स्टील और मेलामाइन एक विकल्प बन गया है कॉपर के आगे। कॉपर और ब्रास महँगा होता है क्योंकि आदमी ने थोड़ा सा उसको पीछे हटा दिया है महँगे होने की वजह से। तो इसीलिए इस चीज़ों को मैंने या मेरी कंपनी ने, कंट्री क्राफ्ट ने इसीलिए आगे बढ़ाया है। एक तो वो कारीगर जो उनको काम नहीं मिल रहा था, जो जो एक ये विलुप्त होती जा रही थी ठठेरा कला, उसको एक प्रोत्साहन मिलेगा कहीं ना कहीं। अगर इसकी सेल होगी, कस्टमर के पास जाएगा और आदमी इसको आगे आके समझेगा कि किस तरह का ये प्रोडक्ट है या किन बीमारियों में यूज़ होता है और बहुत सारी बीमारियाँ इससे दूर होती हैं। तो इसीलिए उससे इस कला को आगे बढ़ाने का काम कर रही है कंट्री क्राफ्ट।
आगरा के थाना हरिपर्वत पुलिस ने डीसीपी नगर विकास कुमार के नेतृत्व में एक ऐसे गैंग का खुलासा किया है जो लगातार लग्जरी गाड़ियों को चुराकर पुलिस को खुली चुनौती दे रहे थे। वहीं इस गैंग ने पुलिस से तीन शातिर चोरों को गिरफ्तार किया है और उनके कब्जे से तीन लग्जरी कार बरामद की हैं। पुलिस ने गिरफ्तार किए साथ ही अभियुक्त को जेल भेज दिया है।
आगरा पुलिस ने थाना हरिपर्वत, सर्विलांस और एसओजी टीम ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए एक अंतर्राज्यीय वाहन चोर गैंग को पकड़ा है और इनके पास से तीन वाहन बरामद हुए हैं, तीन चार पहिया वाहन बरामद हुए हैं और इसमें तीन व्यक्तियों को गिरफ्तार किया गया है। जो तीन व्यक्तियों को गिरफ्तार किया गया है उनके नाम है कपिल गुप्ता उर्फ राम, ये मुरैना मध्य प्रदेश का रहने वाला है। रिंकू कुमार वाल्मीकि, ये ग्वालियर मध्य प्रदेश का रहने वाला है और बॉबी चौहान, ये मुरैना मध्य प्रदेश का रहने वाला है।
खबर बदायूं से है, जहाँ राष्ट्रीय सैनिक छात्र सेवा परिषद के मुखिया अंकित शुक्ला ने नेतृत्व में शुक्रवार को विजय दिवस के दिन विचार गोष्ठी हुई है, जिसमें एनसीसी कैंडिडेट्स ने देश भर की कविता एवं भाषण के माध्यम से विजय दिवस की शौर्य गाथा प्रस्तुत की। अंकित शुक्ला ने बताया कि विजय दिवस 16 दिसंबर को 1971 के युद्ध में पाकिस्तान व भारत की जीत के कारण मनाया जाता है। इस युद्ध के अंत में के बाद तिरानवे हजार पाकिस्तानी सेना के आत्मसमर्पण किया था। साल 1971 के युद्ध में भारत ने पाकिस्तान को करारी परा-, पराजय दी थी, जिसके बाद पूरी पाकिस्तान स्वतंत्र हो गया, जो आज बांग्लादेश के नाम से जाना जाता है। यह युद्ध भारत के लिए ऐतिहासिक और हर देशवासी के हृदय में उमंग पैदा करने वाला साबित हुआ। देश भर से 16 दिसंबर को विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है।
नाम अंकित शुक्ला है। आज के दिन भारत और पाकिस्तान युद्ध हुआ था, जिसमें आप सबको पता है कि आज विजय दिवस है। आज के दिन हमारा भारत जो है पाकिस्तान से युद्ध में जीता हुआ था। 16 दिसंबर 1971 में ये युद्ध हुआ था। उसी को लेकर हम लोग, हम सभी एनसीसी कैडेट राष्ट्रीय सैनिक सेवा परिषद द्वारा ये कार्यक्रम का मंच बनाया गया, जिसमें कविताओं द्वारा एनसीसी कैडेटों ने अपना विचार वो किया।
बांदा में हर साल लगने वाले पौराणिक मौनी बाबा धाम आश्रम के मेले में दूसरे दिन लाखों की संख्या में श्रद्धालु पहुंचे। मेले के बढ़ती हुई भीड़ को देखते हुए एएसपी लक्ष्मी निवास मिश्र वहां की सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेने पहुंची। मेले की सुरक्षा व्यवस्था की बात की जाए तो भारी संख्या में पुलिस बल तैनात किए गए। एएसपी लक्ष्मी ने जानकारी देते हुए बताया कि मेले में 7 सीओ और 50 थानाध्यक्ष के साथ 400 पुलिसकर्मी मेले की सुरक्षा व्यवस्था में लगाए गए हैं। खबर औरैया से, जहां भूतपूर्व सैनिक के भाइयों के बीच जमीनी विवाद हो गया है। दोनों पक्षों में लाठी डंडों के बाद फायरिंग कर दी गई। भूतपूर्व सैनिक सहित 4 लोग घायल हो गए हैं। घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस ने सभी घायलों को प्राथमिक इलाज के लिए सहारा सीएचसी में भेजा है। 3 घायलों को हालत गंभीर देखते हुए उन्हें जिला अस्पताल रेफर कर दिया गया। सीओ विधुना और एसपी चारू निगम सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सहारा पहुंचकर दोनों पक्षों के घायलों से बातचीत कर घटना की जानकारी ली।
खूंटन के पीछे होगी हमने की खूंटा खूंटा अपने बिटिया बांधो, खूंटा बांधो अपने अपने। हमने इतनी कही हमें खंग लो, उनने घुस दई मेरी देवरानी जे ऐसे मंडा मंडा लगा दी हमें चिपेट गौ मारन लगू, उनने जड़ दई। बात है दोनों है मेरी देवरानी, एक नाम रेखा है, एक नाम छोटी बिट्टी। जिनने दोनों जड़ दई वो हमें खंग लो मारन लगो।
एक महिला जो है थाना कोतवाली औरैया में कुछ मवेशियों के साथ पहुंची, पहुंचकर वहां पे थाने में तहरीर दी है। तहरीर के आधार पर जांच की जा रही है। जांच के उपरांत अग्रिम अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।
खबर बांदा से है, जहाँ ब्लॉक प्रमुख रावेंद्र गर्ग ने ग्राम पंचायत लोहरा के सभी विद्यालयों के छात्र छात्राओं को शीतलहर बढ़ने गर्म कपड़े वितरित किए हैं। कंपोजिट उच्च प्राथमिक विद्यालय में 300 छात्र छात्राएँ, प्राथमिक विद्यालय काजीपुरवा के 75 छात्र छात्राएँ, प्राथमिक विद्यालय ओझानगर में 180 छात्र छात्राएँ और कन्या पाठशाला ओझानगर के करीब 70 छात्र छात्राओं को गर्म कपड़े वितरित किए गए। ब्लॉक प्रमुख के कार्य की ग्रामीण सराहना कर रहे हैं।
बहुत अच्छा लग रहा है।
खुशी महसूस कर रहे हैं आप? चलिए, क्या शुभकामनाएँ दे रहे हैं आप ब्लॉक प्रमुख जी को?
बहुत बहुत अच्छी शुभकामना दे रहे हैं कि आप, आप इसी, इसी तरह गाँव की सेवा करते रहिए।
उच्च प्राथमिक विद्यालय लोहरा।
आज आपको आपके क्षेत्र के प्रधान जी और प्रमुख जी के द्वारा स्वेटर इत्यादि गर्म कपड़े भेंट किए गए हैं, आपको कैसा लग रहा है?
जी। अच्छा लग रहा है।
अच्छा लग रहा है?
जी।
खुशी व्यक्त कर रहे हैं आप?
बिल्कुल अच्छा।
ये हमारे सम्मानित ब्लॉक प्रमुख जी के द्वारा बहुत ही नेक काम किया गया।
हम्म।
सर्द के मौसम में हमारे गरीब बच्चों के को स्वेटर उपलब्ध कराया गया। बहुत ही नेक काम, बहुत सराहनीय काम। मैं उन्हें साधुवाद देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ। विद्यालय परिवार की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद।
ग्राम पंचायत लोहरा के पाँच विद्यालयों में कक्षा आठ से नीचे वाले सभी बच्चों को स्वेटर वितरण का कार्यक्रम रखा गया है। समाज सेवा ही मुख्य सेवा है, बच्चों की सेवा ही मुख्य सेवा। हमने सोचा कि ठंडी का सीजन चल रहा है और बच्चों को ठंड लग रही है, इसलिए सभी बच्चों को
कौन कौन से विद्यालय में आपने वितरण किया है?
कंपोजिट उच्च प्राथमिक विद्यालय लोहरा में लगभग 300 बच्चों को, प्राथमिक विद्यालय काजीपुर पैंसठ बच्चों को, ग्राम प्राथमिक विद्यालय ओझा नगर में लगभग पौने दो सौ बच्चों को, कन्या पाठशाला में लगभग सत्तर अस्सी बच्चों को।
हम्म। हम्म।
खबर फर्रुखाबाद से है, जहाँ जाफरी निवासी बबलू कनौजिया के घर पर हुई लूट का एसओजी टीम, सर्विलांस टीम और थाना पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए 48 घंटे बीतने के बाद लूट की वारदात में शामिल चार बदमाशों को पुलिस मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार किया है। आरोपियों के पास से लूट के आभूषण, अवैध तमंचे, दो नायलॉन की रस्सी बरामद की है। पुलिस अधिकारियों ने बताया कि आरोपी फर्नीचर रिपेयरिंग की आड़ में लूट की वारदात को अंजाम दे रहे थे। एसपी ने आरोपियों को गिरफ्तार करने वाली पुलिस टीम को एक लाख रुपए इनाम की घोषणा की।
थाना फतेहगढ़ क्षेत्र के अंतर्गत जो श्रीमती गीता पत्नी बबलू कनौजिया हैं, जो कि मोहल्ला जाफरी में रहती है, उनके घर पर सुबह करीब आठ बजे घर के अंदर दो लोगों ने घुसकर लूटपाट की थी और उनकी उनका गला दबाकर, मुँह दबाकर उनकी सोने की चेन लूट कर भाग गए थे। उसी के संबंध में 48 घंटे के अंदर इस घटना का खुलासा किया गया। थाना Fatehgarh SOG team, surveillance team, CO city के नेतृत्व में इस घटना का खुलासा किया गया है और इसके अंतर्गत इस घटना में जो अभियुक्त थे, उनको दौरान पुलिस मुठभेड़ उसके बाद जका तिराहे से उनको अरेस्ट की अरेस्ट किया गया है। इसमें राजू मिश्रा, आकाश बातम, धर्मेंद्र राठौड़ और राजन शाक्य इनको गिरफ्तार किया गया। उनका एक साथी है जो राजू है, वो भागने में सफल रहा है। इनके पास से लूट में लूट से संबंधित एक अदद जो पीली धातु की चैन है वो बरामद हुई है। साथ ही साथ नाजायज़ तमंचे और जो चाकू हैं वो बरामद हुए हैं।
खबर हरदोई से, जहाँ के पंचायत सहायक के पद पर तैनात युवती की एक युवक ने गोली मारकर हत्या कर दी है। घटना की सूचना पर पहुँचे पुलिस अधीक्षक राजेश द्विवेदी ने हत्या में शामिल युवक को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। उन्होंने बताया कि प्रेम प्रसंग के चलते युवती की हत्या की गई है। घटना की गहनता से जांच पड़ताल कर अग्रिम कार्रवाई करने के निर्देश जारी किए गए।
ये ग्राम कोडरा सरैया है, थाना बेहटा गोकुल का। इसमें अब से कुछ देर पहले गांव के ही एक युवक ने ये युवती की इसके घर के छत पर जाकर के सर में गोली मारकर हत्या कर दी है। युवक को हिरासत में ले लिया गया है। उसके पास से कारतूस भी मिले हैं और शख्स की तलाश की जा रही है। अभी तक के पड़ताल से कुछ प्रेम संबंध की बात सामने आई है।
खबर कानपुर से, जहाँ पुलिस लाइन में आयोजित अंतर जनपदी क्रिकेट प्रतियोगिता में कानपुर पुलिस की टीम ने ललितपुर की टीम को हराकर ट्रॉफी पर कब्जा कर लिया है। पुलिस कमिश्नर बीपी जोडन ने विजेता टीम को बधाई देते हुए कहा कि अंतर जनपदी क्रिकेट प्रतियोगिता में नौ टीमों ने हिस्सा लिया था। सभी टीम की तरफ से खेल भावना को दर्शाने पर पुलिस कमिश्नर ने उन्हें बधाई दी है।
कानपुर जोन की आठ टीमें, कानपुर कमिश्नरेट की एक टीम, कुल नौ टीमों के बीच बाईसवीं अंतरजनपदीय क्रिकेट प्रतियोगिता का समापन हुआ है। फाइनल मैच कानपुर नगर और जनपद ललितपुर के बीच यहाँ पर खेला गया, जिसमें कानपुर नगर ने वैजयंती शील्ड जीती है। मैं अपनी ओर से, कानपुर नगर के सभी अधिकारियों की ओर से, उस टीम के कैप्टन डीसीपी सलमान सिंह तथा सभी खिलाड़ियों को, उस पूरी टीम को, उनके मैनेजर्स और उनके कोच, इन सभी को बहुत बहुत बधाई देता हूँ।
खबर कानपुर से, जहाँ एक भाई अपने भाई को न्याय दिलाने के लिए दर दर की ठोकरें खा रहा है। बता दें कि युवक एक शादी समारोह में गया था, जहाँ उसकी हत्या कर दी गई। बर्रा थाना क्षेत्र के मेहरबान सिंह पुरवा के रहने वाले पूरन यादव ने कानपुर प्रेस क्लब में प्रेस वार्ता के दौरान बताया कि 8 दिसंबर को कुछ लोगों ने मेरे भाई मनोज की हत्या कर दी गई थी, जिसकी शिकायत थाने में की गई, लेकिन पुलिस ने कोई भी कार्रवाई नहीं की। अनूप का कहना है कि ज्ञान सिंह फौजी ब्रिजेश सिंह मनोज को घर से लेकर मझवन ले गए थे। सुबह ब्रिजेश सिंह ने फोन करके बताया कि तुम्हारे भाई की हत्या हो गई है, जिसके बाद बिधनू थाना में प्रार्थना पत्र दिया गया, लेकिन पुलिस ने अभी तक कोई भी कार्रवाई नहीं की है।
मेरे भाई की हत्या की गई है आठ दिसंबर रात को। मेरे भाई की हत्या आठ दिसंबर रात को की गई है। हत्या में शामिल ज्ञान सिंह फौजी, ब्रजेश सिंह, टेबल्स मालिक दीपक मिश्रा और बारात ले जाने वाले दिलीप सिंह, अमन सिंह, इन लोगों ने मिलकर मेरे भाई की हत्या की है। और हत्या की एक महीने से पूरी प्री प्लानिंग से हत्या की गई। एक महीने पहले से गाड़ी बुक कर रखी थी और गाड़ी ले जान, गाड़ी के साथ में ले जाने वाले ब्रजेश सिंह और ज्ञान सिंह फौजी, जो कि दीपक मिश्रा ईसा टेबल से गई हुई थी यशोदा नगर बाईपास से, और ये बारात लेके मंझावन रोड अखिल रिसार्ट गए। अखिल ये बिधनू थाने का।
कहाँ का मामला है?
खबर कुशीनगर से है, जहाँ पतेया गाँव में चोरी की वारदात का पुलिस ने खुलासा किया है। चोरी की घटना में शामिल तीन शातिर चोर लुटेरों के साथ चोरी के आभूषण खरीदने वाले व्यापारी को भी गिरफ्तार किया। आरोपियों के पास से डेढ़ लाख रुपए नकदी और करीब आठ लाख रुपए के आभूषण बरामद किए गए हैं।
जनपद कुशीनगर में थाना कसिया ने एक सराहनीय कार्य करते हुए चोरी की एक घटना का सफल अनावरण किया है और उसमें 100 प्रतिशत बरामदगी की है। ये कसिया में एक चोरी हुई थी जिसमें मुकदमा अपराध संख्या दस सौ पचपन बटे बाईस दर्ज किया गया था। इसी क्रम का सफल अनावरण हुआ है और इसमें तीन अभियुक्त गिरफ्तार किए गए हैं, जिसमें से सोनू इंजुल और सुरेश वर्मा है। इसमें दो व्यक्ति जो हैं वो पिता पुत्र हैं जो चोरी की घटना कारित करते थे और इसके अलावा एक व्यक्ति है जो चोरी किए हुए सामान को खरीदता था। इनके पास से डेढ़ लाख रुपए नकद बरामद किए गए हैं और करीब सात लाख के आसपास का जो आभूषण चोरी हुआ था उसको बरामद किया गया है। मेरी तरफ से टीम को बीस हजार रुपए का इनाम दिया जाता है। इस संदर्भ में अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है।
खबर कुशीनगर से है, जहाँ जिला जज अशोक कुमार सिंह, जिला अधिकारी Ramesh Ranjan, chief judicial magistrate Ravikant Yadav और अपर पुलिस अधीक्षक रितेश कुमार सिंह ने देवरिया जेल पहुंचकर कैदियों से मुलाकात की है। विधिक समस्याओं, जमानत के संबंध में पूछताछ कर समाधान बताया। उच्च अधिकारियों ने बैरकों का निरीक्षण कर कैदियों की मूलभूत सुविधाओं का जायजा लिया है। चिकित्सा सुविधा, साफ सफाई हेतु जिला जेल अधीक्षक बी एन मिश्रा को निर्देश भी जारी किए। प्रयागराज के कटघर चौराहा स्थित जायसवाल धर्मशाला में पिछले कई सालों की तरह इस साल भी सामूहिक विवाह का कार्यक्रम संपन्न हुआ है। यह कार्यक्रम पिछले कई वर्षों से होता आ रहा है। इस बार 11 जोड़ों की शादी जायसवाल समाज के द्वारा संपन्न कराई गई। वहीं जायसवाल समाज प्रयागराज सामूहिक विवाह के प्रभारी टी एन जायसवाल ने बताया कि लगभग 15 वर्षों से ये आयोजन होता चला आ रहा है। जायसवाल समाज ने गरीब व आर्थिक रूप से कमजोर परिवारों की बेटियों की शादी के लिए सामूहिक विवाह समारोह का आयोजन किया गया था और 11 जोड़े विवाह का संपन्न कराया गया।
आज जायसवाल समाज प्रयागराज की ओर से 11 जोड़ों की शादियाँ कराई जा रही हैं। जैसे कि हमारे हिंदू धर्म में सबसे महत्वपूर्ण 16 संस्कारों में से पाणी ग्रहण संस्कार होता है। तो आज ये समाज यहाँ पर एक परिवार बनकर खड़ा है, जो भी वंचित है या अपने बच्चों की शादी बहुत धूमधाम से नहीं कर सकते हैं। आज जायसवाल समाज के द्वारा मिलकर एक परिवार की तरह पूरे धूमधाम से, पूरे साजो सामान के साथ उनका पाणी ग्रहण संस्कार करवाया जा रहा है और सब मिलकर आशीर्वाद देंगे कि ये जोड़े फले फूले और आने वाले समाज को बहुत ही उन्नति प्रदान करें।
साल हो गया हम लोगों को सामूहिक विवाह को संपन्न कराते हुए और आज ग्यारह जोड़ों की शादी हो रही है और इन जोड़ों को समाज के हर वर्ग ने सहयोग दिया है और गृहस्थी बसाने का पूरा सामान।
रायबरेली में सोलोन में भूमाफियाओं का लगातार वर्चस्व देखने को मिल रहा है, लेकिन अब प्रशासन की मुस्तैदी ने उनके होश फाख्ता कर रखे हैं। दरअसल जिस सरकारी जमीन पर भूमाफियाओं का अवैध कब्जा था, उसे अब खाली करा दिया गया है। एसडीएम मलिक राम ने बताया कि तहसील क्षेत्र में सरकारी जमीनों पर अवैध कब्जा किसी भी हालत में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। भूमाफियाओं पर ऐसी कार्रवाई की जाए, बराबर की जाती रहेगी। रायबरेली में इन दिनों दबंगों के हौसले बुलंद देखे जा रहे हैं। दरअसल हरचंदपुर थाना क्षेत्र के दो दबंग एक युवक की जमकर पिटाई करते दिखे। मारपीट का सीसीटीवी फुटेज भी वायरल हो रहा है। जिले में आए दिन मारपीट के वीडियो आ रहे हैं, जिससे पुलिस की कार्यशैली पर सवाल खड़े होते नजर आ रहे हैं। लखनऊ प्रयागराज हाईवे पर फायर ब्रिगेड की गाड़ियों में ट्रक ने टक्कर मार दी है। ट्रक में दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। बताया जा रहा है कि फायर ब्रिगेड की आग लगने की सूचना मिलनी थी, जिससे वो बुझाने जा रही थी। इस दौरान ये हादसा हो गया। हादसे के बाद ट्रक चालक मौके से फरार हो गया है। खबर संभल से है, जहाँ योगी सरकार भले ही शिक्षा से बेहतर करने की अथक प्रयास कर रही हो, लेकिन शिक्षक उन सभी प्रयासों पर पानी फेरते नजर आ रहे हैं। जनपद संभल के खंड विकास जुनावई क्षेत्र के प्राथमिक विद्यालय दबथरा में बच्चे जूठे बर्तन धोते नजर आए हैं। वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है। मामले को लेकर चंद्रशेखर बेसिक शिक्षा अधिकारी से बात की तो बताया कि मामला मेरी संज्ञान में नहीं है, जांच करके कार्रवाई की जाएगी।
ये आपके द्वारा बताया जा रहा है, मुझे इसके संबंध में जानकारी नहीं है। तो इसमें मैं जो जानकारी मैं लेके आपको अलग से पृथक से आपको बताऊँगा। और दूसरा ये कह रहे हैं, अगर बर्तन धुलवाने की बात हो जाए तो कि जब इस मॉडल की हम बात करते हैं कि सफाई के बारे में, हम भी ये सभी लोग अपना काम करते हैं, बच्चे भी अपना काम करते हैं। आपत्ति भी इस बात का है कि अगर टीचर्स उसमें सम्मिलित होते हैं और बच्चों को ग्रुप में करके काम कराया जाता है तो उसमें किसी को कोई आपत्ति नहीं है। बशर्ते दिक्कत तब वहाँ स्टार्ट हो जाती है कि हम टीचर्स जो हमारे हैं वो दूर रहते हैं सफाई से और किसी काम से, और बच्चों करते हैं तो वो गलत मैसेज आता है। तो मैं सभी शिक्षकों से अनुरोध अनुरोध करूँगा जापानीज मॉडल को बहुत अच्छे से समझें, स्वयं सफाई में ध्यान दें।
सुल्तानपुर जिले में अवैध रूप से संचालित मेडिकल स्टोर संचालकों की अब खैर नहीं। ड्रग विभाग के इन पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। शुक्रवार को अयोध्या मंडल एवं अन्य जिलों की संयुक्त टीम ने छापेमारी कर तीन शेड में संचालित एक मेडिकल स्टोर से एक लाख अस्सी हजार की दवाएँ जब्त की हैं। ड्रग अधिकारियों ने पकड़ी गई दवाओं को लैब टेस्टिंग के लिए भेज दिया है। दरअसल मामला बदुआ कला थाना क्षेत्र के अंतर्गत राष्ट्रीय राजमार्ग पर रवनिया पश्चिम स्थित मिर्जा मेडिकल स्टोर का है।
ये शिकायत प्राप्त हुई थी कि रवनिया पश्चिम में बिना लाइसेंस का मेडिकल स्टोर चल रहा है, वो भी टीन शेड में, जो कि कोई मानक नहीं है, जिसके आधार पे आ, मैंने अपने सहायक आयुक्त औषधि अयोध्या मंडल अयोध्या को अवगत कराया। आ, सर के द्वारा एक संयुक्त टीम गठित की गई, जिसमें औषधि निरीक्षक बाराबंकी श्रीमती सीमा वर्मा, मैं औषधि निरीक्षक सीमा सिंह, मैं औषधि निरीक्षक सुल्तानपुर अनीता कुरील, श्री सुमित वर्मा औषधि निरीक्षक अयोध्या एवं शिवेंद्र प्रताप सिंह औषधि निरीक्षक अमेठी, सहायक आयुक्त औषधि श्री जीसी श्रीवास्तव के नेतृत्व में ये कार्रवाई हुई है। ये बिना लाइसेंस का मेडिकल स्टोर संचालित पाया गया और यहाँ पे लगभग एक लाख अस्सी हज़ार की दवाएँ सीज़ की गई। मौके पर चार नमूने संग्रहित किए गए हैं, जिन्हें जांच हेतु लैब भेजा जाएगा।
खबर गाजियाबाद से, जहाँ अग्निशमन अधिकारी राहुल पाल ने आग की घटनाओं को कम करने को लेकर वैशाली सेक्टर तीन के शॉप्रिक्स मॉल पर मॉक ड्रिल कराया। मॉल में मौजूद लोगों को आग बुझाने की तकनीक चीजें बताई। फायर ब्रिगेड की गाड़ी आने से पहले आग पर कैसे काबू पाना है और फायर उपकरणों के माध्यम से आग को कैसे बुझाया जाए, अग्निशमन अधिकारियों की टीम ने लोगों को जागरूक किया है। इस दौरान अग्निशमन अधिकारी राहुल पाल ने बताया कि मॉक ड्रिल संवेदनशील जगहों पर कराई जाती है, जहां पर आग लगने का खतरा अधिक रहता है। उत्तर प्रदेश सरकार प्रदेश में अपराधियों और अपराध की जड़ से खत्म करने के उद्देश्य से अलीगढ़ शहर को प्रदेश सरकार के निर्देश पर प्रशासन को हाईटेक करने की श्रृंखला में नए नए उपकरण उपलब्ध कराए जा रहे हैं, जिसकी मदद से अपराध को रोकने और अपराधियों की गिरफ्तारी में सहूलियत मिल सकेगी। इस क्रम में शहरों के मुख्य चौराहों पर सीसीटीवी कैमरे प्रशासन की तरफ से लगाए जा रहे हैं। शहर के ट्रैफिक व्यवस्था के साथ ही साथ सीसीटीवी कैमरे जिले के अपराध पर लगाम लगाने के लिए अहम भूमिका अदा करते देखे गए।
शहर में जो सीसीटीवी कैमरे लगे हैं वो कई तरीके से हमारे लिए मददगार भी हो रहे हैं। एक तो हम उस पर सर्विलांस भी कर रहे हैं, ट्रैफिक पर भी नज़र रख रहे हैं और कोई चोरी की घटनाएँ, किसी लूट की घटनाएँ या कोई अन्य आपराधिक घटनाएँ घटित हो जा रही हैं, उनमें भी उनकी मदद से वीडियो फुटेज के माध्यम से हम अपराधियों को पता लगाने में सक्षम हो पा रहे हैं और कई बड़ी बड़ी घटनाएँ भी उनकी मदद से अनावरण की गई हैं।
फिलहाल उत्तर प्रदेश की खबरों में बस इतना ही। देश प्रदेश की खबरों के लिए देखते रहिए Prime TV. नमस्कार।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।